अब हमारे साथ BJP स्टेट प्रेजिंट बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष महिन भट जी होंगे यहाँ पर जिनको अभी हाल ही में कमान मिली है और मैं चाहूंगी प्लीज सर आप मंच पर आएगा महिन भट जी प्लीज आप मंच पर आजाएगा सर जोरदा तालियो के साथ स हमें सेशन को आगे बढ़ाएंगे लेकिन इस बीच में आपको बता दो उच्छात्र राजनीती से शुरुबात की गई ब्राहमार चेहरा है गडवाल मंदल से आते हैं दस पर प्रदेश अध्यक्ष हैं और उन्हीं से जानने की कोशिश करेंगे क्योंकि हाल ही में नई कार सबसे पहले बहुत स्वागत सर आपका अपना कीमती समय आपने दिया और मैं अध्यक्ष बनने के बाद पहली बार और जीनू जैसे बड़े चैनल के पास मुझे आने का अफसर मिला मैं आप सब को हिर्दे से आपका भारी है बिलकुल सर चुकी जिम्मेदारी मिल चुकी है चात राजनीती से आपने शुर्वात की थी और अब बड़ी जिम्मेदारी आपके कंधों पर है है ट्रिक लगानी की तैयारी कैसे चल रही है क्योंकि दो दो जिम्मेदारी है 2024 भी है निगम चुनाव भी है देखे बार्दियनता पाल्टी एक कारिकरता आधारी संगठन है और आज मुझे दाईतों मिला है मुझसे पहले भी बड़े महत्वपूर्ण कारिकरत हमारे दाईतों पर रहे हैं भारतियनता पाल्टी का कारिकरता बहुत इस्तर पर जिस रूप में काम करता है उन कारिकरतों के अंदर उत्साह खड़ा हो इस दिष्टी से हमने अपनी हम गठन करेंगे सबी कारिकरतों को साथ लेकर बरिष्टों का अनुभाव लेते हुए हम क्यूंकि हमारा कारिकरता हमारा संक्रत हर चुनाव के तयार रहता है बारजनता पाल्टी नंबर एक पर थी नंबर एक पर है और नंबर एक पर रहेगी तो स्पेशल 34 की टीम बन युवा चेहरों को उसमें रखा गया है माहिलाओं को समें फोकस रखा गया है तागेट 2024 है कि हानिसी तरूप से क्यूंकि राइनती दल होने के नाते हर चुनाव में हमारी सबलता हो यहम सब लख्य रहता है और युवाओं के साथ-साथ उत्राकंड का जो भौगली पर्व करता होता है सब कमने समाहित क्या है और लख्य है 2024 है 2024 में पुषकर सिंग धामी जी के नितुतों में और माने निरिंग भाई मोधी जी के मारव दर्शन में हम कार्यकरतों को सरकार के कामों को निचले इस बूत इस्ताद पोचाते हुए हम भविश्य के चुनाओं विजाई हों यह हमने क्यान के एकले में आज बीकल करें इसे लेकर सामझे से बठाने की कोशिश करता एक तरव ब्रहबन चहरा आता है इस सामन जय neural में सब इसों की चर्चक अंविव होती नहीं है Kaiser sizin शपर लोग्पण को बटकेबं और राफा की मिलेर स्टिकोर हम खालाया है idences कमोलीखञ को दो इसार है लोग जोसी से लिए कालीखता है चक्रोता चेत्रों हमारा मैदानी चेत्रों हमने कोशिच के सब कारिकर्टों को समाहित करते हुए सब कारिकर्टा अन्भवी कारिकरता है उनको दाइतों देकर और हम बभिष्य के अंदर जो एक यह जो महाल है जिसको हम कहें कि गड़वाल का पक्षा है कुमां को ऐसा दूर तक इसका आवास होगा नहीं और कारिकर्टा उत्राखंड के हित्म काम करें यह मारा लक्ष बिलकुल और देखिए यह बात मैं भी कहना चाहूंगी क्योंकि मैं भी गड़वाल से आती हूं और ऐसे में यह जो चर्चाय चलती हैं यह वाकई में दिल को दखा देती हैं तो जब किसी से मिलते हैं तो सिर्फ निश्यत एक तौर पर एक जुबान होती है की उत्तरा खंडी बहुत बहुत बहुतर होते हैं अच्छे से आओ भगत करते हैं तो बस यही रहना चाहिए और इसी चीज की सर हम भी कामना करते हैं सर क्योंकि चुनाव के वाक्त आपने रोज उत्राखंट के अंदर रोजगार एक बड़ा विश्य है हमारे जब राज्य का गठन वा तो ऐसा लगता था कि रोजगार की दिश्टिकोर से सरकारी रोजगार के पक्ष था और मैं तो कह सकते हमारी पूरवरती सरकार हो वरतमान सरकार हो हमने रोजगार के अलगल आयम है और जहां तक आप बात करें गोटा लेकी तो पहली बार हुआ है ना आकर एजेंसी जिस रूप में काम कर रही है और माने मुख्यमंत्री का है कि किसी को भी बखसेंगे नहीं इस परकार के लोग ब्रश्टाचार के लोग यह सलाकों के अंदर होंगे उसका परमान आ रहा है और बिस्वास यहां के अंदर रहा किया है कि उत्रा खंट के अंदर रष्टाचार मुक्त हम सरकार देंगे और इस प्रकार के जो सदेंटर कारी तत्व है इनको बक्सा नहीं जाएगा आगे देके होता है बिलकुल सर बहतर है कि जीरो टॉलरेंस अपना जाए क्योंकि य प्रदेश अद्धक्ष क्योंकि आपको यह पद्ध मिला है आप चुनौतिया क्या देखते हैं कि देखे रांतिक जीवन में चुनौतिया हर पकपर होती है लेकिन जिस संगटन में में हूँ वहां सामुक्ता से काम होता है सब कार्यों सहयोग से काम होता है और मेरे तो सब्सक्राइब करते हैं हम सब के साथ मिलें चुनौतियों का सामना करेंगे यह ठीक है विपक्ष का अपना काम है लोकतंतर विवक्ष का महत्तों होता है और यह भार जनता पालता है विवक्षी बात को मानते है अभी हरिस रावत जी धरना देने जा रहे थे लेकिन जब मि बहुत बड़ी बात है ना मुख्यमंतर मिलके उन्हों दरना इस्तागित क्या है इसका माइने कि सरकार ऐसी लोकतंतर सरकार है जो विवक्ष को चो जो हमारे स्थम्व है लोकतंतर का स्थम्वर पोशिशन है उसकी बात को मानते और जितनी चुनौत जिस रूप में भी का गोच्ट जिस योगिंगे शर्व चाहता है उसको रखागा जाता उसका समय भी क्याव ओने मंत्रीप्रशंद बाएंगे को चलिए कि में दायत बैंदारी में कि इसके लिए को धबाव हमारे को और नहीं आता है कारिकरता हमारा संगटाने सब से बातचित करके जिस कारिकरता ही जहां उपियों किता है उस कारिकरतों वह स्थानपम रखते हैं और उससे प्रणाम भी लेते हैं जैसे हमने आज ही मैंने प्रैस की तो मैंने का हमारे सांसद है हमारे पांच लोकसभा के तो देने वाले हैं अपने पर चेतर के जो संसाथ उन त्याइज सीटों पर कारीकरतों के समझ में और जन समझ्चाओं को प्रमुक्ता सुरू आगे पोचाएंगे राजयस्तरी समझ्चाओं का समाधान याओंगा केंदर का वहां होगा है यह हार कारीकरतों हर विधाय को हमने में 2024 के चुनाओं में उत्राकंट की 70 की 70 विदान समझाओं को जीतना है और उसके लिए हमने का है कि अभी चंपावत मॉडल को हम अपनाएंगे चंपावत में 24 परशन टोटल पोलिंग का हमको प्राफ्त हुआ है इसको हम व्यापक रूफ से और नीचे तक कैसे लिए आसन विए आपको बेनिफिट दे जाती अंतर कले की वज़े से उसका बेनिफिट आप लोगों को मिल जाता है आप तो महनत करते ही गर कॉंग्रेस के अंदर क्या जगणे उस पर ज्यादा ध्यान कभी देते नहीं हम उनके वीशे पर चर्चा भी नहीं करते हैं हम अपना काम कैस अगे बढ़े इसकी चर्चा कर दो चुनाव नजदीक है राष्टवाद की बात होती है हिंदुत की बात होती है जंडा क्या रहेगा दोहजार चौबस के लिए आप लोगा देखे राष्टवाद हमारे ससकार में राष्टवाद के विना हम देश की समगरता की कल्पना भी सरकारे आगे हैं लोग सबसे आगे हमें और लगातार जंद समर्दम मिल रहा है तो राष्टवार भारत के अंग में है और उसको मोदी जी ने हमारी सरकारों अपर मुद्दा दिये सर अगर राजनीती के हम बात कर रहा हैं तो देखे जनता के सरोकार से जोड़े मुद्दे जो है वकसा सामने निकल के आते हैं और निश्चित तौर पर आप जब अगर बीजेपी सड़कों पर आज तो लेकिन आज पेट्रोल डीजल के दाम इतने हो रहे हैं देखे ठोड़ा अगर विश्वक्रदिस के दाब से देखेंगे कोरना काल के बाद महेंगाई के वल भारत के अंदर ही नहीं आये पूरे विश्व के अंदर इसका प्रकूप आया है लेकिन कम तो सोभाग्या साली कि नरेन भाई मोधी ने कर मैसूश नोंने दिया हुआ है और जब जब विश्वटे हमारी सब्सक्राइब प्रयास रहते हैं हर्स विश्वक्राइब हमेसा गंभी रहती है उसके लिए आरसम प्रयास किये जाते हैं विश्व कर रहे और यह सत्य है अगर प्रतिव्यक्ति आए में भी संबलने की इस विश्वास है इसलिए जब ऐसा गटना होती जब वातरों बनता है तो हम चीज को ध्यान रखते हैं उसको समय से पर महेंगाई का जो प्रभाव है उसके लिए क्या शुदार करने का मुलगों को प्रयास रहता है कि अपने काम कॉंग्रेस क्या करती उसकी बात नहीं करते हैं लेकिन जब बीजेपी में थे तो दिखते थे लेकिन अब कॉंग्रेस में जो शोर से वो गए थे उमोशनल भी काफी हो गए थे कि दगाबाजी उनके साथ की गई है लेकिन अब कॉंग्रेस में नजर नहीं आ रह हैं और खासकर जब मैं उत्राखंड के लहाद से बात कर रहा हूँ तो उत्राखंड की बहुआ भोगलिक परस्तिति जो हम ने देखी वे किस तरीके कि और यहां पर रोजगार की चब भात करते हैं, तो बहुत सारी दिकते हैं पर आजाती हैं, पसुरहां कि समस्य जो था उसके प्रदेश में दोनों बाते थी एक तो हमारा प्लायन सड़क, सिक्षा, रोजगार, ब्योस्ता नहीं ठीक नहीं, बिजली हो चाहिए पानी हो, अभी मायने मंत्री जी आपर बोल रहे थे, स्वास्तिक इचेत में गुनातों सुधार हुआ है, जहां पूरे बनेशन अच्छे प्रियास की सबका होन है और सड़के पोहुचने से, आज में लेकिन से प्लायन को लेकर कॉंग्रेस तो कहते हैं आकड़े देख लीजा, आकड़े तो कुछ और कहते हैं बीजेपी बले ही कुछ भी कहते हो कि पलायन कर रहें कि लिग को रोकने के कि सब युखती हैं तो लोग आते हैं और हमने भी आवान किया है आज सेना के चेत्र में जो लोग सर्वीश करते हैं जो पहाड़ के बढ़े हैं और बने आप अपने गाओं में देगे ना आप पहारी की आपने कहा है आप पता करिये आप से 5-7 साल पहले कि बाद कितने लोग न कि अपने ने घर बनाएढ कई और भीषे सकता हो कि हमारा जो दार्मिक प्रहलें है शाशीक प्रयाटर प्रेधे और जो उत्राखंट के प्रधिष्च डारा सौचने का पाक्षा है कि मैं बड़ी संक्ख्या में देश के परह तक उत्राखंट के और आएंगे अभी घुन लोग आएगा इस मन्थ्य ने से अपने उत्रा खंट के पूरे देश के अर उत्रा खंट का तू देशी नहीं पूरे देश्चों में लोग रहते हैं सब का सर्राइबाव राजय किपृति बना एक क्यों दिए सबके घर में लोग आएंगे झालीए अब्लकुल यह वेतर शाय दिया की जो ओडियंस बैटी वो भी कहीं कि इससे बहतर कुछ हो नहीं पाएगा शायद कि अगर लोग पलायन सरकार वाकई रोक पाए और जो लोग है जो कि क्योंकि जब गाउं पहुचो तो देखकर बड़ा दुख होता है कि घरों में ताले लगे हुए हैं खंडर हो गए चते टूट गई है और वो जो रॉनक दिखती थी अक्सरगाओं में अब नहीं दिखती है तो सर इस पर वाकई में अगर कुछ बहतर हो रहा है तो बहुत अच्छा है पहराल सर मागे बढ़ते हैं नहीं कारे कार्णी का गठन हुआ है यूवा चेहरों को आपने तवज्यो प्राणी का बठेगा उन्हें कैसे संतुष करेगी बीजेपी आप भारती जन्ता पार्टी में हर कारीकरत्य का संगतन में उसका प्रियोग होता है उनको ले कुछ नो कुछ दाईतों रहे होते हैं यह ठीक है कि संगतन पुराना हो और उसमें नय लोग नाएं तो पिर संग तो में थे हूं सब से किसीने की सुरूप में हमारे उनसे मिलना होता है उनसे बाचित होते ही कमीटिया बनती है उनक और हमारे 28 आपके विभाग है हर वाक किने योकितम व्यक्ति कर लिए हम सब कiłके हमारे 18 पर अधाराइब प्रकोष्ट है 18 परकोष्का से आथका साल से चालिस साल के पीछ तो चालिस साल वाली बहन जो हमने पिसली बार अपनी अद्दक या उपादक बनाई होगी तीन साल का कारी कालपा 43 को जाती है तो नहीं आना स्वाविक है तो संगटन में नयों का समागम यह भी आवश्यक है संगटन के विश्थार के लिए और लोक अचर भले ही राजनितिक पार्टी कितना बहतर तरीके से फॉल्व अप ले इस तरीके से काम करें लेकिन कहीं न कहीं ऐसी स्तिती हो जाती है कि रहकर वो चीजे सामने आ जाती है और चुकि मीडिया जगत से हैं तो हमी खबरे दिखाते हैं अक्सर तो वह सर आप भले ही मनमुटाव है या फिर दुख जाता है कि यह पद हमें नहीं मिल पाया देखे करें के रांक राय को समझने में लगता है हमारे हैं को ब्यक्ति अपनी बात रखता है इस लिए उसको मन मोटाओ का दिश्वोर से नहीं देखना चाहिए सवाहिक निल्ने की पद्दजी सामोग करते हैं सामोग करता है तो अपर आपको करता है उस पर चर्चा भी होती है लेकिन निल्ने सामोग होता है मैं अज द्यक्रूंग मेरे बरिष्टाम कारी करते हैं तब होनी के बाद कई आ कर तदल को नतर या हमारी संकतरी कारिप iveness तू Кे रख़ उइस पर आजाते हैं कि बहुत विरोध हुआ इसका कोड़र से भड़तियां वी शुरु हो गई और कम भरतियों की बात भी बीच में ऐसे सुनने को मिला कि कम भरतियां भी हो रही है लेकिन सर बीजेपी कह रही है याने कि आप लोग कह रहे हैं कि अगनी विर्योधना जो है बहुत बैतर है एक बच्चा जो कुछ इतना उस उमर में समझ भी नहीं पाता तब तक इस्टेब सब्सक्राइब करें तो पहले तक तो ना करो आज कॉंगरस के सब्सक्राइब करो तो ठीक है अगनी बीर के संदर में जहां जहां हमारे कारे करता हुआ उनके सब ब्योस्ताइए कर रहे है कुछ विशाय है तो शत्पाल महराज जी का विशे आपने आप आपके पूचेंग जो विशाय हमारे केंदर तक जाता है उस तो सामुग नेने बहुत जली ने सबके समुख होगा अब सर आपनी क्यूंकी जिक्र कर दिया तो प्रेटन विभाग मेरे दिमाग में आ गया यहां पर प्रेटन विभाग की जब हम बात कर रहे हैं तो हम हमाचल की जरा बात कर ले यह ठीक है कि हमांचल बने कितने वर सोगेर उतरांचल बने आप लगबग 2,000 से 2,022 साल है और एक भी सत्य है कि इस बार की चारो धाम की यात्रा में जितने लोग आए यह एक रिकॉर्ड है अभी आल विदर रूड भारतमाला रूड रेलवे की कनेक्टवीटी संचार की बिजली की बियोस्ता होम इस्टे आप मैं विश्वास पूरक कह सकता हूं अगली बार तो सित कालिन यात्रा भी प्रारम हो कि सत्पा महराजीन तो पूरे अपने इस समद्ध में जो मॉडल तयार किया है मैं अभी साथ कह सकता हूं और उत्रा खंड ऐसा राज्य होगा है ज तो समय काम होता है यह ठीक है बीच बीच में कुछ अदल बदल हो रहा था इस बार वी इत्यास में पुसकर दिनामी जी के नित्यत्यत्यों में हमने उत्रा खंड कंदर विकास की सरकार को दुबारा हम यहां पर लाएं और जनता को विश्वास हुआ कि हां भार जनता पालि जोगी की हो गई है यहां पर और अट्रिक बनाने की बात आप कह रहे हैं तो डबल इंजन की सरकार है तो जाहिर तोर पर उत्राखंड को भी बेनिफिट का मिलता वा नजर आएगा बिल्कुल उत्राखंड में भी हम क्योंकि को मैं तो कहता हूँ नरिंद भाई मोधी का जन इनको बढाने के प्रियास कर रहे हैं सब दृष्टी से और यहमारा सुभाग्या की मोधी जी का पूरा मारदम सब को मिलता है और सिराज्य के अंदर जो विशाय के लेकर हमारे प्रदान मंत्री के इंदर सरकार के मंत्री बाराध सरकार मा जाते हैं किसी चीज के लिए ना इनको अशचर घजा गैसके लिए खासकार उनका विशेश प्रेम है और विशेश प्रेम है तो जाहर तवर टो उत्तरा खंड फ्र अधिस स्विकास की हम बात कर ना इसमन इस स्विकास की और अगर। और इंजर भी हो रहा है और डबल एंजन की सरकार है तो उमीद हो भू कि बहतर कुछ और उत्राखंड के लिए होगा सर चुकि नई कारेकारणी का हमने जिक्र कर लिया यहां पर युवाओं को जब फोकस लेकर हम बात करते हैं उत्राखंड में युवाओं की अगर बात की जाए नशा एक बहुत बड़ा मुद्दा है जो कि अब हम देख रहे हैं इसको रोकने के लिए आप लोक कितना सक्थ है इसको मेस्सायद को रहता है मृष 돼 process मस्त रहता है और उसके कोई से जोना में में महनता नहीं हो कई कुछ चीजह की को ठीक करने का समय क getsZAा हो और नसा रुक के इसका रियास सरकारिस थे हुँआ है को जो नसे की कारोबार करें उनकी अरेस्टिंग भी है आपने फिछले दों देखा होगा चमुली में तो यह विशे था ही तो हमने काफी उसमें भी सफलता प्राफ्त हुई है खास वर्पहें जो हमारा नेपाल का बॉर्डर है कटीमा से लेगों सब वीशों में चर्था थी लेगो सब्सक्राइब करना चाहूंगी सर प्लीज मंच पर आएगा ताकि सर को सम्मानित किया जा सके इसके साथ ही मैं मंच पर आमंच पर आएगा और सम्मान जो है वो यहाँ पर इस वक्त बीजेपी प्रदेश अद्यक्ष महीं भटका बहुत बेबाकी से उनके जो सवाल हमने र समय नहीं दे पाते हैं लेकिन बहुत शुक्रिया सर आपका आपने यहाँ पर समय दिया और बड़ी बेबाकी से अपने सवाल जो हमने पूछे उसका यहाँ पर जवाब दिया तो यह सम्मान और एक बार जोरदार ताली से दरा स्वागत की चुएगा आप और उसके बाद यहाँ पर अगर